दोस्तों नमस्कार। देश में अनेक स्थानों पर तेज बर्फबारी और ओलों की बरसात हो गई है और ठंड के अंदर तेजी बढ़ गई है। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों नमस्कार, colonel Ajay C O Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 23 जनवरी सन 2023, आज मोहनदास करमचंद गांधी राष्ट्रपिता की पुण्यतिथि भी है और हम आज हम उनके बलिदान को याद करते हैं। महात्मा गांधी की 75वीं पुण्यतिथि है और देश में जगह-जगह होने वाले करा कार्यक्रम में उनके आदर्शों पर चलने की शपथ ली जाएगी। गांधी राज, राजनीति में आए, स्वच्छता चाहते थे, महिला सशक्तिकरण के पक्ष में थे और दलित उत्पी-, उत्पीड़न के खिलाफ थे। देश ने 75 सालों में हर क्षेत्र में सफलता की प्राप्त की है, लेकिन सोचिए क्या हम गांधी के आदर्शों को पूरा करने में कामयाब हुए हैं? जी नहीं, अभी भी हमें बहुत कुछ काम करना है। हम प्रण लेते हैं, हम गांधी जी की शहादत के 75 साल पूरे होने पर हम उनको नमन करते हैं और उनके आदर्शों पर चलने का प्रण लेते हैं। दोस्तों अब खबर राजस्थान से। राजस्थान में अनेक स्थानों में ज़बरदस्त ओलावृष्टि और बर्फबारी की सूचना मिल रही है। प्रदेश में राजस्थान में रविवार को अधिकांश जिलों में बारिश की झड़ी लगी रही और कई जिलों में ओले भी गिरे। उदयपुर संभाग में ओलों के कारण सड़क पर बर्फ की चादर बिछ गई है और यहां शनिवार देर शाम से ही बारिश हुई और रात भर चलती रही। रविवार सुबह तीन बजकर तीस मिनट बजे पुनः बरसात हुई और ओलावृष्टि होने लगी। माउंट आबू, सिरोही, करौली, बूंदी, अजमेर सहित कई अन्य जिलों में तेज ओले गिरे। साथ ही शेखावाटी के हाड़ौती क्षेत्र के साथ पाली, सिरोही, जालोर, भरतपुर, अलवर सहित अधिकांश जिलों में बरसात हुई। बरसात से दिन में तापमान 7 से 8 डिग्री गिरने के समाचार हैं और देर रात तक जयपुर में एक घंटा तेज बरसात हुई और ग्रामीण इलाकों में कहीं-कहीं ओले भी गिर गए। इससे फसलों के को काफ़ी नुकसान होने के समाचार मिल रहे हैं। उदयपुर के ग्रामीण अंचल में करीब 100-100 ग्राम तक के वजन के ओले गिरे। ओलावृष्टि से फसल, सब्जी, फल आदि बुरी तरह से बर्बाद होने के समाचार हैं। वहीं उदयपुर चित्तौड़गढ़ हाईवे पर बर्फ़ की चादर बिछ गई है और सड़क के किनारे एक-एक फीट तक कुछ स्थानों पर बर्फ़ जमा होने के समाचार हैं। जब गाड़ियाँ गाड़ियाँ फिसलने लगी तो एल एन टी मशीन लगाकर बर्फ़ हटाई गई और खड़ी फसल खेतों में बिछ गई। किसानों ने बताया, पहले ऐसी तबाही कभी नहीं देखी। मौसम केंद्र जयपुर के अनुसार सिस्टम का असर सोमवार को भी प्रदेश के कुछ हिस्सों में रह सकता है और अधिकांश जिलों में मौसम शुष्क रहेगा। जयपुर व भरतपुर संभाग के कुछ जिलों में तेज बरसात होने के समाचार हो सकते हैं। जयपुर केंद्र के निर्देशक श्री राधेश्याम शर्मा के अनुसार पश्चिम विक्षोभ व प्रेरित परिसंचरण तंत्र बना हुआ है और 30 व 31 जनवरी को अधिकांश स्थानों पर घना कोहरा छाया रह सकता है। इसके अतिरिक्त हिमाचल प्रदेश में अटल टनल के पास भी भारी हिमपात के के कारण यातायात रोकने के समाचार हैं और रोड से बर्फ़ हटाई जा रही है। जम्मू कश्मीर और लद्दाख में भी तेज बर्फबारी जारी है और पहाड़ों पर होने वाली बर्फबारी के कारण भी मैदानी इलाकों में सर्दी लौटने के समाचार हैं। हमारे संवाददाता दिनेश चंद जाट के अनुसार उदयपुर संभाग में फसलों को काफ़ी नुकसान होने के समाचार हैं। खेतों में फसल आड़ी ले आड़ी हो गई है क्योंकि तेज ओलों की बरसात से ज़बरदस्त नुकसान के समाचार हैं। पूरे फसलों के नुकसान चित्तौड़गढ़ और उदयपुर और राजस्थान के विभिन्न इलाकों के हम पूरी विस्तृत रिपोर्ट इसको जल्द ही आप तक पेश करेंगे। लेकिन यह निश्चित है कि किसानों का कहना है कि ऐसी तबाही पहले कभी नहीं देखी। देखिए राज, राजस्थान के उदयपुर और चित्तौड़ संभाग से फसलों की स्थिति। दोस्तों, आप हमारे चैनल पर बने रहिए। साथ साथ यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो और बेल आइकन यानी घंटी के निशान को पुश नहीं किया है तो अवश्य कीजिए ताकि देश दुनिया की खबर से आपको लगातार रूबरू कराया जा सके। All the very best, good luck, happy trading.